Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम Madras High Court के उस केस की अपडेट के बारे में बात करेंगे जो एनएमसी रूल यानी 50% private seat government fees के अगेंस्ट किया गया था। एक बार हम इस केस की बैक हिस्ट्री के बारे में जाएं तो तमिलनाडु और पौंडीचेरी के private medical college व डीम्ड यूनिवर्सिटी ने एनएमसी के 50% fees रिड्यूस के बारे में एनएमसी के रूल को चैलेंज किया था और 17 अगस्त 22 को इसकी Madras High Court में हियरिंग थी। दोनों पक्षों में काफी बहस होने के बाद इसका फैसला रिजर्व रख लिया गया था। अब इसके बारे में latest update ये है कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल जो government यानी एनएमसी की तरफ से पक्ष रख रहे थे, उन्होंने मंडे 22 अगस्त 22 को एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट बेंच को सबमिट कर दी है। हालांकि असिस्टेंट सॉलिसिटर जनरल 17 अगस्त आफ्टरनून से 21 अगस्त तक आउट ऑफ स्टेशन थे, इस कारण ये रिपोर्ट 22 अगस्त को सबमिट की गई है। अब इस एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट और केस को रिव्यू करने के बाद बेंच द्वारा इस केस का डायरेक्ट फैसला सुनाया जाएगा और हो सकता है ये डिसीजन 26 अगस्त फ्राइडे तक आ सकता है। हालांकि इस वीक में ये केस रेगुलर लिस्ट में लिस्टेड नहीं है, मगर एडिशनल लिस्ट में किसी भी दिन लिस्टेड हो सकता है, क्योंकि अभी 1 सितंबर से पीजी की counseling स्टार्ट होनी है और इससे पहले पहले ये डिसीजन आना जरूरी है, क्योंकि ये जो मैटर है वो यूजी व पीजी दोनों के लिए है। तो हम आशा कर रहे हैं कि ये 26 अगस्त तक इसका डिसीजन आ जाएगा। 28 अगस्त को ईडब्ल्यूएस की हियरिंग भी है सुप्रीम कोर्ट में ईडब्ल्यूएस केस की। तो जैसे भी इन दोनों केस का डिसीजन रहेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अभी वीडियो के अंत में आपको ये बता दूं कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने all india quota, ayush, veterinary, MBBS, bds सभी के बारे में बुक इसमें अवेलेबल है। तो आप इसको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने cut off, seat matrix, service bond के बारे में जानकारी और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें चॉइस लिस्ट के बारे में जानकारी दी गई है कि 22 में आपको कैसे कैसे चॉइस फिल करनी है, क्या क्या किन किन बातों का ध्यान रखना है और इसमें 3 इयर्स की कट ऑफ भी अवेलेबल है। तो ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप इसको डाउनलोड करेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं, हम आपसे संपर्क कर लेंगे। तो ये जानकारी थी Madras High Court के केस के बारे में। नई अपडेट के साथ नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।